दोस्तों करवा चौध दोहजार चौबीस में कब है और कब निकलेगा चांद? और क्या है पूजा का शुभ मुहूर्थ? और सरगी किस्समें खाना है कौन देता है सरगी? जानिए सब कुछ जोतिश के अनुसार, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें. यदि करवा चौध की आपकी इस वीडियो को जो भी सच्चे दिल से लाइक करे, उसके सुहाग की रक्षा करना, उसकी गरीबी दूर कर देना लाइक जरूर करे. दोस्तों भारत में हिंदु धर्म ग्रंथों, पौरानिक ग्रंथों और शास्त्र आधी के अनुसार, हर महीने कोई ना कोई उपवास, कोई ना कोई पर्व, त्योहार या संसकार आधी आता ही रहता है, लेकिन कार्थिक मास के शुकल पक्ष की चतुर्थी को जो व्रत किया जाता है, उसका सुहागिन स्त्रियों के लिए बहुत अधिक महत्व होता है, करवाचौथ एक तरफ और पति-पत्नी का प्यार एक तरफ, इतना पावन पर्व होता है, करवाचौथ का विशेष तेओहार, यह वरत शिवशक्ति का अटूट मिलन होता है, माना जाता है शिवगौरी के मिलन से, और करवाचौथ वरत रखने से, पति-पतनी के प्रेम में भी मधुरता बढ़ती है प्यार सनेह बढ़ता है इदरसल इस दिन को करवा चौत का वरत किया जाता है आज हम स्माइल फैमिलीज चैनल के माध्यम से करवा चौत के चांद से लेकर के कपड़े और खाने तक की संपूर्ण जानकारी आपको देंगे दोस्तों शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि जो प्रेमी जोड़े इस वरत को रखते हैं तो उनमें एक दूसरे के लिए सबसे ज्यादा महबबत होती है करवा चौत का वरत प्रेम का प्रतीक भी माना गया है ये ना सिर्फ पती की उम्र बढ़ाता है बलकि ये प्यार को दोनों के बीच कई गुना बढ़ा देता है ये वरत ही नहीं होता अपितु इसमें प्यार भी छुपा होता है ये वरत सच्चे प्रेम को दर्शाता है दोस्तों इस वरत को सच्चे प्यार की निशानी मानी जाती है दोनों के बीच एक रिष्टा ऐसा जुड़ जाता है जैसे मानो प्रकृती आपस में बातें कर रही हो जैसे धर्ती और अंबर जैसे सागर और नदी का मिलन होता है उसी प्रकार करवा चौत पर प्रेमी जोड़ों के लिए आपस में प्यार समर्पन करने का विशेश दिन माना जाता है विशेश वरत आधी माना जाता है करवा चौत का वरत पती पतनी दोनों को मिलकर करना चाहिए अगर किसी कारणवश पती ना कर पाए तो पतनी को करना चाहिए पत्नी यदी बीमार हो तो पती को पत्नी के लिए आत्म समर्पन हेतु वरत आधी करना चाहिए ऐसे में भगवान शिव और माँ पारवती अत्यंत आश्चर्य जनक रूप से प्रसन्न होते हैं दोस्तों माना जाता है कि इससे जीवन सुखद होने लगता है हालांकि पूरे भारत वर्ष में हिंदु धर्म में आस्था रखने वाले लोग बड़े धूम धाम से इस्तियोहार को मनाते हैं लेकिन उत्तर भारत खासकर पंजाब, हरियाना, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश आदी में इस दिन अलग ही नजारा होता है दोस्तों करवा चौत वर्द के दिन एक और जहां दिन में कथाओं का दौर चलता है तो दूसरी और दिन ढलते ही विवाहिताओं की नजरें चांद के दीदार के लिए बेताब हो जाती है चांद निकलने के बाद घरों की छटों का नजारा भी देखने लायक होता है दोस्तों स्माईल फैमलीस के माध्यम से सभी जानकारी हम बारी बारी से बताएंगे वीडियो के अंत तक बने रहना और एक लाइक जरूर करें क्योंकि ये वरत माता पारवती को समर्पित होता है जब आप कमेंट में जै माता पारवती लिखते हैं तो इससे आपके पती की आयू बढ़ेगी तथा पतनी की आयू बढ़ेगी और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपनी राशी भी डाल दीजिएगा यदि आपकी राशी के अनुसार हमारे पास कोई उपाय होगा तो वह आकर हम आपके कमेंट के रिपलाई में बता देंगे सूर्योदय से पहले ही चार बजे के बाद शुरू हो जाता है और रात को चंद्र दर्शन के बाद ही वरत खोला जाता है इस दिन भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान श्री गनेश की पूजा की जाती है और करवा चौत वरत की कथा सुनी जाती है मान्यता है कि विवाह उपरांत 12 या 16 साल तक लगातार इस वरत को किया जाता है अद दोस्तों लेकिन इच्छा अनुसार जीवन भर भी विवाहिताएं इस वरत को रख सकती है माना जाता है कि अपने पती की लंबी उम्र के लिए इस से श्रेष्ट कोई वरतादी नहीं होता दोस्तों अब हम ये जानते हैं कि आखिर 2024 में करवा चौत कब है और क्या है पूजा का शुभ मुहूर्थ शास्त्रों में कहा गया है कि शुभ मुहूर्थ में पूजा पाठ करने से पती पतनी में प्रेम कई गुना बढ़ जाता है सभी देवी देवताओं का आशीरवाद एक साथ मिलता है जानिये चांद निकलने का समय तारीख और पूजा का शुभ मुहूर्थ दोस्तों 2024 में इस बार करवा चौथ अक्टूबर के महीने में यानि 20 तारीख को मनाया जाएगा और इस दिन रविवार है और करवा चौथ के दिन पूजा का मुहूर्थ शाम है शाम पांच बचकर 46 मिनट से लेकर शाम 7 बचकर 2 मिनट तक रहेगा जो कि पूजा का शुभ मुहूर्थ रहेगा इसी मुहूर्थ में आपको पूजा पाट करना है और चांद निकलने का समय है 7 बचकर 50 मिनट जो कि इस बार चांद जल्द ही निकलेगा हर जिले में चांद अलग-अलग निकलता है अलग-अलग समय पर निकलता है लेकिन चांद निकलेगा जरूर आपका वरत संपूर्ण और सफल होगा जरूर अगर आपने वरत रखा है तो चाहे आंधी आजाए तूफान आजाए पर प्रकृति आपका वरत संपूर्ण अवश्य करेगी दोस्तों खास करवा चौत पर सुहागिन महिलाएं करती है एक बड़ी गलती जाने अंजाने में पहन लेती है ऐसे कपड़े जिसके कारण पती पर आते हैं भारी संकट इसी लिए खास कर करवा चौत पर ऐसे कपड़े और सर पर ऐसी चुन्नी कभी न ओढ़े ऐसे में करवा चौत की शौपिंग तयारियां महिलाएं कई दिनों पहले से ही करना शुरू कर देती है लेकिन क्या आप जानते हैं खास तोर पर करवा चौत के दिन ऐसे कपड़े और ऐसी चुन्नी कभी नहीं पहननी चाहिए यहां तक कि बॉलिवुड में अभिनेत्रियां भी ऐसे कपड़े कभी नहीं पहनती वरत टूट जाता है पती पर आते हैं भारी संकट दोस्तों ये कोई मामूली बात नहीं है क्योंकि ये तेवहार पती के लिए किया जाता है इसी लिए ऐसा पाप अनर्थ कभी मत करना तो चलिए जानते हैं स्माइल फैमिली जैनल के माध्यम से दोस्तों सबसे पहले आप ये जान ले कि करवा चौत पर क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए एक सुहागिन महिला को अपने पती की निशानी कभी किसी पराइस्त्री को नहीं देनी चाहिए इसे शास्त्रों में अशुभ माना जाता है जैसे शादी का जोड़ा माथे की बिंदिया, सिंदूर मंगल सूत्र, पायल, पैरों के बिछिया आपकी शादी की चुन्नी जो की बहुत महत्त्व रखती है ऐसे में कोई भी 16 श्रिंगारों मेंसे कोई भी एक चीज कभी किसी पराइस्त्री को नहीं देनी चाहिए शास्त्रों में इसे अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि ये आपके पती की निशानी है, लेकिन हां आपकिसी को नया वस्त्र या नया श्रिंगार दे सकती है लेकिन आप अपना कभी ना दे अन्यता पती पर संकट आ सकते हैं आप दोनों के बीच में दूरियां पैदा हो सकती है पती पत्नी में प्रेम कम हो सकता है और हम बिल्कुल भी नहीं चाहते कि पती पत्नी में प्रेम कम हो जाए प्रवाचौट के दिन एकदम सफाचट सफेद साड़ी सफेद सूट फिर चाहे उस पर मोती ही क्यों न लगे आपको करवाचौट पर कतई नहीं पहनने चाहिए क्योंकि ये रंगस्त्री के विध्वा होने का रूप होता है और बात जब करवाचौट की हो तो सफेद वस्तर कभी नहीं पहनना चाहिए यहां तक की उपहार में भी एक व्यक्ति को महिला को सफेद वस्तर नहीं देना चाहिए बहुत ही अशुभ माना जाता है दोस्तों खास करवाचौट पर अगर आपका शादी का जोड़ा रखा हुआ है तो उसे पहन कर इस व्रत को करने से बहुत ही शुभ माना जाता है शादी का जोड़ा करवाचौट पर जब कोई महिला पहनती है तो इससे पती को बहुत खुशी होती है साथ ही साथ माता पारवती का मिलता है आशीरवाद क्योंकि ये जोड़ा आपके अटूट प्रेम की निशानी है और मंत्रों से बंधा होता है तथा बुजर्गों के आशीरवाद के साथ और देवी देवताओं का माता का आशीरवाद मिला होता है इसलिए शादी का जोड़ा खास करवा चौथ पर जरूर पहनना चाहिए ऐसे में अगर आपके पास शादी का जोड़ा नहीं है तो आप बाजार से भी लाल चुन्नी लाल कपड़े पहन सकती है दोस्तों, खास करवा-चौत पर, लाल रंग का जोड़ा भगवा रंग हरा, पीला, गुलाबी, इन सभी रंगों के कपड़े पहने जा सकते हैं, जो कि ये रंग गलत नहीं होते। खास करवा-चौत के दिन, आप पुराने कपड़े भी पहन सकती हैं। दोस्तो खासकर करवा चौत पर मांग में ऐसा सिंदूर कभी नहीं लगाना चाहिए होता है। घोर अनर्थ लगता है। स्त्री को पाप और ऐसे में करवा चौत का वरत भी सफल कभी नहीं होता। तो चलिए जानते हैं। जितना लंबा हो सके, माथे पर सिंदूर लगाना चाहिए। ऐसा द्रिश्य देखकर माता पार्वति अतिप्रसण होती है और देती है अखंड सौभा जिवती का वरदान। माता पार्वति को बहुत खुशी होती है जब कोई स्त्री भरपूर मात्रा में सिंदूर लगाती ह अगर आप हलका सा सिंदूर लगाती हैं तो इससे आपके पती पर हमेशा विपदाएं बनी रहेंगी आपका पती किसी पराइस्त्री की और आकरशित हो सकता है आप दोनों के बीच में दूरियां पैदा हो सकती है आपके पती के कई संबंध हो सकते हैं शास्त्रों में कहा जाता है कि भरपूर मात्रा में माथे पर सिंदूर लगाने से पती पत्नी में प्रेम और बढ़ जाता है पती भी होता है आकरशित मिलता है लंबी उम्र का वरदान इसी लिए कम से कम खास कर करवा चौत पर ऐसी गलती कभी न करें दोस्तों नमबर फोर सिंदूर की डिबिया अगर हाथों से गिर जाए तो ये भी शुभ लक्षन नहीं होते अगर ऐसा हो जाए तो माता पारवती को याद अवश्य करें बला टल जाती है साथ ही साथ सुहागिन महिला को अपना इस्तिमाल किया गया सिंदूर कभी किसी को नहीं देना चाहिए क्योंकि ये आपके पती की निशानी है ऐसा करने से पती भटक जाता है दोनों के बीच आती है भारी विप्दाएं दोस्तों नमबर फाइव अगर आपका पती आपकी मांग में सिंदूर भड़ता है तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है माता पार्वती अति प्रसन्न होती है और मिलता है साथ जन्मों तक का साथ ये द्रिश्य इस बात का इशारा करता है कि आपका पती आपसे बहुत प्रेम करता है माता पार्वती को होती है खुशी मा बचाती है संकटों से देखिए करवाचौत की इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी है आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है तो वीडियो अंत तक जरूर देखें आज की वीडियो बहुत ही सुन्दर है ग्यान वर्धक है इस वीडियो में आपको करवा चौत की विधी भी बताई गई है दोस्तों खास करवा चौत पर जब आप शौपिंग करें तो क्या खरीदे और क्या नहीं और क्या लाना और क्या पहनना और क्या खरीदना सबसे उत्तम और सबसे खास माना गया है तो आए जानते हैं और इसे पहनना भी शुभ माना गया है दोस्तो नमबर टू बयां बयां को आसान भाशा में इस तरह समझा जा सकता है कि ये वो तोहफा होता है जो सास को दिया जाता है इसलिए बाजार से खरीददारी करते समय एक बहु को ये ग्यान होना चाहिए कि बाजार से अपनी सास के लिए कोई गिफ्ट जरूर खरीदे और उन्हें दे दे दोस्तो नमबर थ्री चूडियां चूडियां लेना कताई न भूले सुहागन के श्रिंगार में इसका खास महत्व माना जाता है इसलिए इसे जरूर ले इसके लिए चाहे तो आप मैचिंग चूडियां ले सकती है या फिर हेवी कड़े ले सकती है करवा चौथ में इसका होना बहुत ही शुभ माना गया है इसके बगएर करवा चौथ वरत अधूरा माना जाएगा दोस्तो नमबर फोर आभूशन पर पर ही महंदी लगाये करती थी लेकिन अब मार्केट में ही उन्हें आसानी से महंदी लगाने वाले मिल जाते हैं वैसे अगर आप इसके लिए लंबी लाइन नहीं लगाना चाहती है तो घर पर ही महंदी लगाना एक बेहतर ओमशन माना जाएगा दोस्तो नमबर सिक्स करवा और छलनी करवा मिट्टी से बना छोटा सा करवा होता है जिसमें पानी भरा जाता है करवे से चांद को देखते हुए पानी चढ़ाया जाता है वहीं छलनी से चांद को देखा जाता है और फिर पतनी पती को देखती है करवे से ही पती पत्नी को पानी पिलाता है अगर ये दोनों चीज करवा चौत पर ना हो तो आप का वरत सफल नहीं माना जाएगा बलकि अशुभ परिणाम मिल सकते हैं दोस्तो नमबर सेवन खास करवा चौत पर मोर पंख अवश्य खरीदने चाहिए इससे सकारात्मक परिणाम प्राप्त होते हैं और पती पत्नी का जीवन सुख में बीटता है खास करवा चौत पर मोर पंख घर में लाने से दौलत का आगमन भी होता है पती पत्नी को अपने कमरे में मोर पंख जरूर लगाना चाहिए इससे प्यार और बढ़ जाता है दोस्तों अब ये भी जान लेते हैं कि खास करवा चौत पर क्याना खरीदे और किन किन गलतियों को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए ऐसा करने से रिष्टों में नेगेटिविटी आएगी नमबर टू करवा चौथ खुशी का तियोहार माना जाता है ऐसे में धारदार चीजें चाकू, छुरी, कैंची आदी बिलकुल भी नहीं खरीदनी चाहिए ऐसा करना पती-पत्नी में जगड़ा आदी हो सकते हैं आपका वरत खंडित हो सकता है ऐसे में आपको अशुब परिणाम मिल सकते हैं ऐसा करने से बचें दोस्तो नमबर फोर करवा चौथ में इस्तिमाल होने वाली सींके या तीलिया बिलकुल भी खंडित नहीं होनी चाहिए जैसे उनकी तूटी हुई डंडिया बिलकुल भी ना हो अगर ये तिलियां टूटी हुई है तो आप इन्हें इस्तिमाल ना करें और दूसरी बाजार से खरीद लें दोस्तो नमबर फाइव सबसे पहले मुहूर्थ के अनुसार पूजा पाठ करें बगेर मुहूर्थ के अनुसार पूजा पाठ करने का फल प्राप्त नहीं होगा इस बात का ग्यान हमेशा आपको होना चाहिए जो महिला मुहूर्थ पर पूजा पाठ करती है तो उसके पती को कई लाख गुना व्यापार में फायदा होता है रिष्टों में मधुर फल प्राप्त होते हैं देखिए पहले आप मुहूर्थ में पूजा पाठ कर लें आप आराम से कहीं बैठ जाए फिर चंद्रोदय के बाद पूजा पाठ करने से मुहूर्थ का लाब भी मिल जाएगा और चांद के दीदार भी हो जाएंगे तो मेशा ये बात नहीं भूलने चाहिए कि उसका पती सिर्फ उसी के लिए बना है अर्थात अगर कोई औरत अपना मेकप किसी गैर औरत के साथ शेयर करती है तो उसका पती भी कहीं और शेयर हो जाता है मतलब आपका पती आपका पती नहीं रहता उसका मन कहीं और भटकने लगता है ऐसे में आपका मंगल सूत्र, सिंदूर यहां तक की पैरों से लेकर बिंदिया तक कोई भी चीज किसी औरत को शेयर ना करे क्योंकि ये आपके पती की निशानी है आपके पती पर बस आपका हक है और आपका हक कोई और औरत नहीं चीन सकती दोस्तों ये बात आप लिख ले आप नया मेकब खरीद कर दे सकते हैं लेकिन अपना तो मरते दम तक किसी को मत देना चाहे गंगा में विसरजित कर देना लेकिन किसी औरत को मत देना दोस्तों खास तोर पर करवा चौत का वरत एक अधूरी शादी वाली महिला को कभी नहीं रखना चाहिए अगर आप गर्भवती हैं और आप इस वरत को रखने में सक्षम हैं तो आप इस वरत को रख सकती हैं अगर आपकी स्थिती वरत रखने की नहीं है तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें साथ ही साथ कुमबारी कन्या करवा चौत का वरत रख सकती है और वही अगर आपकी कोट मेरिज हुई है और साथ फेरे नहीं हुए है तो ऐसे में आप इस वरत को कभी न रखें क्योंकि ये शास्त्रों के विरुद्ध माना जाएगा ऐसा पाप मत करना पहले हिंदू रीती रिवाजों के साथ साथ फेरे ले ले तभी ही इस वरत को कर सकती है और दोस्तों जो स्त्री कोट का चहरी से शादी करती है और साथ फेरे नहीं लेती है तो ऐसी शादी अशुब मानी जाती है फिर चाहे वह किसी भी धर्म से शादी क्यों ना हो ऐसी शादी अपवित्र ही मानी जाती है ऐसी औरत मात्र एक रखैल के रूप में देखी जाएगी मात्र ये रिष्टा एक कच्रा है और कुछ नहीं जिस शादी में साथ फेरे होते हैं परिवार सहित आशीरवाद होता है वह शादी संपूर्ण और सफल एवं खुशी और एक अच्छे पैमाने के साथ देखी जाती है दोस्तों अब जानते हैं करवा चौत पर खाने में क्या बनाना चाहिए और क्या खाना चाहिए और वरत रखने से पहले सरगी कैसे ले किस समय ले और इसे कौन देता है आईए जानते हैं स्माइल फैमिलीज में विस्तार से देखिए एक कथा के अनुसार सबसे पहले देवी पारवती ने करवा चौत का वरत किया था देवी पारवती की सास नहीं थी इसलिए मायके से माता मैना ने इन्हें सरगी दी थी इसलिए विवाह के पहले वर्ष में मायके से सरगी देने की भी परंपरा रही है जबकि एक अन्य कथा के अनुसार जब द्रौपदी ने करवा चौत का वरत रखा था तब उनकी सासू मा कुंती ने सर्गी दी थी इस तरह मायके और ससुराल से सर्गी की परंपरा जुड़ी हुई है ऐस सर्गी किस समय लेना चाहिए सबसे पहले आपको व्रत का संकल्प लेना चाहिए सर्गी में आप मेवे आदि खा सकते हैं फल फूरूट खा सकते हैं नारियल पानी इस समय आप अवश्य पिए बहुत ही ज्यादा फायदे मंद माना जाता है दूध जले भी आप खा सकते हैं तला भुना भूल कर भी ना खाए इससे आपका पेट खराब होगा और आपका व्रत तूट जाएगा ज्यादा से ज्यादा आप फलों का जूस पिए सरगी में लहसुन प्यास का खाना कभी मत खाना नहीं तो मा देवी पारवती आपसे क्रोधित हो जाएगी और आपका व्रत खंडित हो जाएगा सरगी खाने का समय सूरे उदय से पहले सरगी खा लेना चाहिए यानि कि सुबह ब्रह्म मुहूर्त में चार बजे के पहले जरूर खा लेना चाहिए क्योंकि इसके बाद सूरे उदय हो जाता है इसके बाद आप खाएंगे तो आपका व्रत तूट जाएगा सरगी खाने से शक्ति मिलती है तथा बड़ों का आशिरवाद मिलता है पूरी हलवा आदियवश्य बनाएं आप चाहे तो आलू, गोभी की सबजी, केले की सबजी, पनीर आदी बना सकते हैं चावल भी बना सकते हैं लेकिन मातारानी के लिए खास भोग में हलवा, पूरी खीर, छोले की सबजी आदी बना सकते हैं करवा चौत पर अगर आपका पती मदिरा का सेवन करता है तो समझो आपका वरत खंडित हो जाएगा, आपके पती की आयू घट जाएगी, चौत माता क्रोधित हो जाएगी, इसलिए करवा चौत का वरत सूजबूज के साथ रखा जाता है, इसमें कोई कलती न करें, लहसुन खाना तो कभी मत बनाना, क्योंकि ये भोग चौत माता को लगता है, और देखिए, यदि करवा चौत पर शुकरवार का दिन पढ़ जाए, तो खटा नहीं खाना चाहिए, पानी पूरी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ये दिन संतोशी माता का होता है, और संतोशी माता क्रो इसलिए सावधान रहें, सतर्क रहें। तथा नफरत करती है, तो उसे ये वरत नहीं रखना चाहिए। क्योंकि ये त्योहार प्यार का है, नफरत का नहीं। इसलिए पति-पत्नी में प्यार होना बहुत जरूरी है। दोस्तों करवा चौद का वरत तब तक रखा जाता है, जब तक चांद ना निकल जाए। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि पत्नी अगर बीमार है, तो उसकी जगह पती ये वरत रख सकता है, और वहीं किसी महिला को अगर मासिक धर्म आ जाए, तो वो महिला पूजा पाठ में तो शामिल हो सकती है। लेकिन ईश्वर की प्रतिमा को छू नहीं सकती, वो घर में किसी और से पूजा पाठ करवा सकती है, आप चाहे तो अपने पती से भी पूजा करवा सकती है, ऐसे में आप कथा भी सुन सकती है, लेकिन भगवान की प्रतिमा को स्पर्ष ना करें, आप वरत का पालन वैसे ही करें जैसे आप करते चले आ रहे हैं परंतु इश्वर की प्रतिमा को स्पर्ष ना करें मासिक धर्म में वृत रखने की कताई मनाई नहीं है या आप मासिक धर्म को रोकने के लिए मेडिसिन भी खा सकते हैं जिससे आप को इस समस्या से छुटकारा मिल सकता है दोस्तों वही गर्भवती महिला भी करवा चौत कवरत रख सकती है लेकिन डॉक्टर की राय अवश्य ले ले दोस्तों पती की निशानी जो मंगल सूत्र होता है उसे स्वयम आप ही खरीदे या अपने पती से ले ले दूसरी महिला का मंगल सूत्र इस्तिमाल ना करें इससे पती पर संकट आ सकते हैं चौत माता अर्थात माता पारवती को प्रसंद करने के लिए जितना ज्यादा हो सके संपून सिंदूर भरना चाहिए माता रानी को सिंदूर से सजी संबरी महिला बहुत अच्छी लगती है और देती है सौभाग गिशाली होने का बरदान क्योंकि सिंदूर और मंगल सूत्र मा पारवती से संबंधित है कम से कम करवा चौत पर मांग में भरपूर मातरा में सिंदूर लगाना चाहिए और मंगल सूत्र हर हाल में गले में होना चाहिए दोस्तों चौत माता को क्या न चढ़ाए जब आप करवा चौत की पूजा का सामान खरीदे तो याद रहे सींके या तीलियां टूटी हुई नहीं होना चाहिए जो कि हम दिखा रहे हैं इन सींको की संख्या साथ भी हो सकती है और कुछ लोग आठ भी इस्तिमाल करते हैं वही जब आप बाजार से टोटी नुमा माटी का करवा खरीदे तो देख ले करवा चटका हुआ नहीं होना चाहिए टूटा तथा चटका करवा माटा को चड़ाने से वरत टूट जाता है क्योंकि चटका हुआ करवा खंडित माना गया है माता को जब आप शरिंगार का सामान चड़ाए तो नया ही चड़ाए ध्यान से देखें चूडियां टूटी हुई नहीं होना चाहिए आप भी तूटी तथा चटकी चूडिया ना पहने करवा चौत में छलनी का बहुत बड़ा योगदान है इसके बगएर आप कभी भी करवा चौत की पूजा करी नहीं सकते क्योंकि इससे चांद को देखा जाता है छलनी तूटी हुई नहीं होनी चाहिए आप चाहें तो पुरानी करवा चौत की चलनी इस्तिमाल कर सकते हैं या आप बाजार से भी ला सकते हैं दोस्तों माता को जब आप भोग लगाएं तो फलों में पांच रंग के फल होने चाहिए और मिठाईयां भी पांच रंग की होनी चाहिए बड़ा ही शुब माना गया है फलों में खास कर माता को नाशपाती न चढ़ाएं शुब नहीं माना जाता आप अपने मन के अनुसार भी फल और मिठाईयां रख सकते हैं करवा चौत पे इस्तेमाल होने वाले चावल बाजार से खरीदें चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए चावल साफ और सफेध होने चाहिए माता को जब आप नारियल अर्पित करें तो जटा वाला यानि पानी वाला नारियल होना चाहिए अं माता को लाल चुनरी चढ़ाना सर्वश्रेष्ट उत्तम माना गया है करवा चौत की पूजा के आसपास जाडू पोचा नहीं होना चाहिए और वहां से जूते चपल भी दूर हटा दे पाप लगता है वरत तूट जाता है चौत माता भी ऐसी पूजा में शामिल नहीं होती करवा चौत की पूजा में चौत माता की चौकी लाल कपड़े से लगानी चाहिए इस बात का ध्यान रहे चौत पूजा के लिए जब आप करवा चौत का फोटो लगाए तो फटा हुआ नहीं होना चाहिए फटा गला फोटो खण्डित माना गया है फोटो संपूर्ण होना चाहिए फोटो पर फूलों की माला अवश्य चड़ाना चाहिए करवा चौत की पूजा में कथा अवश्य सुननी चाहिए या पढ़नी चाहिए कथा जब आप सुने तब आपकी मुठी में थोड़े चावल होने चाहिए दोस्तों कथा आप वीडियो द्वारा भी सुन सकते हैं जो कि हम स्माइल फैमिली चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कथा का लिंक दे देंगे आप वहां से सुन सकते हैं करवा चौत की पूजा में पूरे मेकप आदिश रिंगार के साथ चौत माता की पूजा करनी चाहिए और अंत में चांद की पूजा करनी चाहिए दोस्तों इस बात का ध्यान रहे अगर आपका करवा चौत का व्रत है तो मन में खाने के प्रतिलालसा न रखें अर्थात जब तक पूजा संपन्न ना हो जाए तब तक भोजन को देखकर अपना मन अपवित्र ना करे और जब पूजा संपूर्ण हो जाए तब खाने की थाली सास या ननत को दी जाती है साथ में थाली में दक्षणा भी डाले और आशीरवाद लेना न भूले अंत में पती के साथ भोजन ग्रहन अवश्य करें वरत संपूर्ण और सफल हो जाता है दोस्तों अगर जानकारी पसंद आए तो सबस्क्राइब करें और लाइक करें जै माता रानी